अदरक का ये तेल 10 दिन लगा लो, बाल मोटे लंबे होकर चोटी जमीन तक छूने लगेगी। Hello to my all lovely audience, I hope you all are doing wonderfully great and positive. वैसे तो नारियल का तेल, बादाम का तेल, जैतून का तेल, इतने सारे तेल बालों में लगाने के लिए हैं, लेकिन हम लोग इन्फ्यूजन ऑयल क्यों प्रिपेयर करते हैं, तो ये चीज मैं आपको क्लियर कर देती हूँ। जब हम सैलून्स में जाकर अपने बालों में स्मूथनिंग कराते हैं तो बालों में तीन से चार क्रीम लगाई जाती है। किसी क्रीम का काम बालों को स्ट्रेट करना होता है, किसी का काम बालों में स्मूथनेस लाना होता है। और स्मूथनिंग कराने के बाद भी आपको अलग अलग सीरम, ऑयल कंडीशनर सजेस्ट की जाती है लगाने के लिए, ताकि अलग अलग तरीके से बालों को हेल्दी रखा जा सके और उनको डैमेज होने से प्रोटेक्ट किया जा सके। वैसे ही इन्फ्यूजन ऑयल होते हैं। अगर हम नारियल के तेल के साथ ऐसे डिफरेंट नेचुरल इंग्रेडिएंट मिलाकर ऑयल प्रिपेयर करते हैं जो इंग्रेडिएंट एक्चुअल में बालों की हेल्थ का पूरा पूरा ख्याल रखते हैं, तो इन्फ्यूजन ऑयल प्रिपेयर करके बालों में लगाना ज्यादा इफेक्टिव होता है कंपेयर टू अदर ऑयल्स। इसलिए आज मैं प्रिपेयर करूंगी अदरक से बना ऐसा ऑयल जिसका बाकी ऑयल के साथ आप कंपेरिजन कर ही नहीं सकते। इसको बनाकर लगाने से आप खुद सरप्राइज हो जाएंगे। तो चलिए आपका ज्यादा टाइम न वेस्ट करके इन्फ्यूजन ऑयल प्रिपेयर करते हैं। आज का मोस्ट पावरफुल इंग्रेडिएंट जो हमें यहाँ पर चाहिए होगा वो है अदरक। अदरक में कई सारे विटामिन्स, फैटी एसिड, न्यूट्रिशन होते हैं। अदरक का रस बालों के लिए बहुत अच्छा क्लींजर होता है। ये हमारे हेयर रूट से लेकर पूरे बालों को, उनमें जो डैंड्रफ होता है, गंदगी जमा होती है, सबको क्लीन आउट कर देता है। बालों की ग्रोथ करने के लिए इसमें एंटीऑक्सीडेंट्स होते हैं और एंटीऑक्सीडेंट का एप्लीकेशन ग्रोथ करने के लिए बहुत जरूरी होता है। अदरक में एंटीऑक्सीडेंट की इतनी सारी मात्रा होती है कि हेयर फॉलिकल्स की हेल्थ का ख्याल रखता है। एंड अदरक का पीस आपने लेकर छोटा सा इसको छील लेना है और इसको कूट लेना है। जिस बर्तन में आप ऑयल प्रिपेयर करेंगे उसमें आप इसे डाल देंगे। दूसरा इंग्रेडिएंट यहाँ पर मैंने लिया है व्हाइट सेसमे सीड्स, सफेद तिल। इनको खाया भी जाता है। अगर आपको हमेशा अपने बालों की हेल्थ का ख्याल रखना है और आपके बाल डैमेज ना हो, लॉन्ग स्ट्रॉन्ग हो, अगर आप ऐसा चाहती हैं तो आपकी डाइट में, आपके तेल में ओमेगा सिक्स फैटी एसिड होना बहुत जरूरी है। तिल के अंदर सबसे ज्यादा फैटी एसिड होते हैं। तिल के अंदर जो ऑयल होता है उससे जो ऑयल निकलता है ये बालों को शाइनी बनाता है, हमारे बालों का रंग गहरा करता है। It means हमारे बालों को काला रखता है हमेशा। एक चम्मच आपने इसमें सफेद तिल डालना है। अब नेक्स्ट यहाँ पर हमें चाहिए होगा दो से तीन चम्मच कोकोनट ऑयल, जो कि हमारा बेस ऑयल होगा। कोकोनट ऑयल की जगह आप जो भी तेल अपने बालों में लगाते हैं, बादाम का तेल, सरसों का तेल, तो वो भी आप इसमें डाल सकते हैं। कोकोनट ऑयल काफी इजीली बाकी इंग्रेडिएंट के साथ उनकी गुडनेस को एक्सेप्ट कर लेता है, इसलिए यहाँ पर मैंने दो चम्मच कोकोनट ऑयल ऐड किया है। नेक्स्ट मैंने इसमें डाला है मस्टर्ड ऑयल, सरसों का तेल। आप कॉम्बिनेशन भी रख सकते हैं। अगर आप सिर्फ सरसों का तेल या नारियल का तेल डालना चाहते हैं तो वो आप अकेले भी डाल सकते हैं। अब हमने क्या करना है, इस ऑयल को हम तब तक पकाएंगे जब अदरक और तिल ब्राउन ना हो जाए। जब अदरक ब्राउन हो जाएगा, it means अदरक और तिल की जितनी भी गुडनेस है वो सारी ऑयल में चली जाएगी। तो आपने इसको छानकर अलग कर लेना है, यानी ऑयल को हम अलग कर लेंगे।
ऑयल आप चाहें तो रात को सोने से पहले भी अपने बालों में लगा सकते हैं। दूसरा, आप इसको दो घंटा अपने बालों में रख सकते हैं। तो जब भी आप बालों में अपने तेल लगाएंगे तो लगाकर आपको मसाज करनी है। मसाज के लिए आप डर्मा रोलर भी ले सकते हैं या आप स्कैल्प मसाजर ले लीजिए। दोनों में से अगर आपके पास कुछ भी नहीं है तो आपने क्या करना है, हल्के फिंगर प्रेशर से स्कैल्प में अच्छे से मसाज करनी है और बालों को बांध दीजिए। दो घंटे बाद बालों को धो लीजिए। 10 से 15 दिन के अंदर अगर आप 5 से 6 बार भी इसको लगा लेते हैं तो आपके बालों में नई सी जान आ जाती है और कुछ ही दिनों में आपकी चोटी जमीन तक छूने लगेगी। बाल घने होकर लहराने लगेंगे और रस्सी जैसे मजबूत हो जाएंगे। If you believe me और not, but ये ऑयल ऐसे ही रिजल्ट्स देता है क्योंकि अदरक हमारे बालों के लिए मैजिकल होता है। इस तरीके से आप भी अपना होममेड अदरक इन्फ्यूजन ऑयल प्रिपेयर कर सकते हैं और अपने बालों की खूबसूरती को बढ़ा सकते हैं। इसलिए आपको कह रही हूँ, आप भी इसको ट्राई कीजिए और जाते जाते वीडियो को लाइक करते जाइएगा।